हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल प्रिपरेशन अड्डा के अंदर। दोस्तों ये क्वेश्चन दे रखा है और ट्रिक के माध्यम से इसको सॉल्व करेंगे। PERCENTAGE का क्वेश्चन है। इसमें दे रखा है कि एक rectangle की लेंथ को इंक्रीज कर दिया गया है 10% से और उसकी विड्थ को इंक्रीज कर दिया गया है 5% से। तो पूछ रहा है कि उसका एरिया कितने परसेंट से इंक्रीज हो जाएगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं rectangle कहते किसको है। rectangle एक ऐसी ज्योमेट्री होती है जो जिसकी आमने सामने की जो एजेस होती हैं वो इक्वल होती हैं, और जो एंगल होता है दो पर दो एजेस के बीच का वो होता है 90 डिग्री। तो ये होता है rectangle. इसको बोलते हैं लेंथ और इसको बोलते हैं विड्थ। और जो एरिया होता है rectangle का वो होता है लेंथ इंटू विड्थ, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन होता है। तो ये है rectangle. तो उसमें कह रहा है कि जो लेंथ थी उसको इंक्रीज कर दिया है 10% से और विड्थ इंक्रीज कर दिया उसकी 5% से, मतलब इसको 5% से और इसको 10% से। तो पूछ रहा है कि इसका जो एरिया है वो कितने परसेंट से इंक्रीज कर जाएगा। तो दोस्तों ये सक्सेसिव इंक्रीमेंट का क्वेश्चन है। इसको किस तरह सॉल्व करना है ट्रिक से, 5 सेकंड के अंदर जो सॉल्व सॉल्यूशन आएगा वो इस मेथड से आएगा कि आपसे एरिया में इंक्रीज पूछ रहा तो आपको क्या देखना है कि लेंथ में कितना इंक्रीज हुआ। तो 10% हुआ लेंथ में इंक्रीज, उसमें ऐड कर दीजिएगा जो विड्थ में इंक्रीज हुआ कितना हुआ 5, उसमें ऐड करना है इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन जो इंक्रीमेंट हुआ है कितने का हुआ टेन इंटू फाइव, और आपको जो है 100 से डिवाइड कर देना। तो आपको सब जोड़ना 15 प्लस ये हो जाएगा एक जीरो खत्म, पाँच दूनी दस, वन अपॉइंट टू, इसको ऐड करेंगे तो हो जाएगा 15.5 और लगा दीजिए PERCENTAGE। तो 15.5 PERCENTAGE का जो हो जाएगा इंक्रीमेंट हो जाएगा एरिया के अंदर। तो इसके हिसाब से हो जाएगा ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट। तो ये केस था rectangle का। अब स्क्वायर क्या होता, इसमें स्क्वायर का भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो स्क्वायर क्या होता है, स्क्वायर एक ऐसी ज्योमेट्री होती है, एक ऐसा rectangle होता है जिसकी सभी एजेस जो होती हैं वो इक्वल होती हैं, सभी एजेस जो होती हैं वो इक्वल होती हैं। अब ये क्वेश्चन ऐसा बन जाता कि एक स्क्वायर है जिसकी एज में 5% का इंक्रीमेंट किया है, तो बताइए उसके एरिया में कितने परसेंट का इंक्रीमेंट हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, सक्सेसिव इंक्रीमेंट का फॉर्मूला लगाना है। तो आपको क्या करना है, देखो एक एज ये है, इसमें भी 5% का और इसमें भी 5% का। तो एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू विड्थ। अब दोनों ही ए और ए है तो एरिया हो जाएगा ए स्क्वायर। तो आपको क्या करना है, सक्सेसिव इंक्रीमेंट में क्या करना कि लेंथ में कितने का इंक्रीमेंट हुआ प्लस विड्थ में कितने का इंक्रीमेंट हुआ। अब यहाँ तो सेम है क्योंकि स्क्वायर है, प्लस लेंथ इंटू विड्थ में इंक्रीमेंट अपॉन 100। तो जब इसको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 10 प्लस ये हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, इसका मतलब हो गया 0.25। तो ऐड करेंगे तो हो जाएगा 10.25%। अगर यहाँ एरिया का केस आता, 5% का इंक्रीमेंट होता, तो टोटल एरिया में स्क्वायर के इस एरिया में जो इंक्रीमेंट होता है वो होता है ten point two five percentage का। तो इस, इस तरह के क्वेश्चन दोस्तों इस तरह से लगाएं ताकि आप एग्जाम में टाइम को सेव कर पाएँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दें। Thank you so much.